नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो जो है ये बहुत ही अलग वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम एक चर्चा करेंगे छोटी लाइन के ऊपर जो मीटर गेज है इसका आखिर क्या है भविष्य। और इस वीडियो के लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हर्षित अग्रवाल जी को, जिन्होंने ये वीडियो, अ, मुझे दिया। उनकी खुद की भी यूट्यूब चैनल है the amazing journey, और छोटी लाइन का एक वीडियो मैं तलाश रहा था इस वीडियो को करने के लिए, ख़ास तौर से इस चर्चा को, तो ये वीडियो दिया आपने मुझे, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो छोटी लाइन का जो भविष्य है वो क्या है आखिर? MailaniJunction से अब जो छोटी लाइन बची है नानपारा की दिशा में, उसका क्या होगा आने वाले समय में? क्योंकि रेलवे का जो ProjectUnigauge है, 90 के दशक में ये बात चली थी कि भारतीय रेलवे के जो गेज हैं अलग-अलग, जैसे ब्रॉड गेज तो हमारा स्टैंडर्ड गेज है, है ही, उसके अलावा जो छोटी लाइन थी मीटर गेज, कहीं नैरो गेज, तो इनकी कोशिश हुई कि 1 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे से, फर्स्ट अप्रैल 1992 से ये ProjectUnigauge जो है ये एक्शन में आ गया, इसकी शुरुआत हुई, जिससे देश भर में जितनी भी रेल लाइन है उनको ब्रॉड गेज पर, यानी कि एक हज़ार छः सौ छिहत्तर मिलीमीटर जो इसका मेजरमेंट है, 5 फीट 6 इंच आप कह सकते हैं, इस पर लाने की कोशिश एक मुहिम शुरू हुई। और धीरे-धीरे जितनी भी छोटी लाइन के हमारे सेक्शन थे भारतवर्ष में, अलग-अलग रेलवे की जो जोन्स थी उनको गेज कन्वर्जन के अंतर्गत, ये जो छोटी लाइन की ट्रेन अभी आप देख रहे हैं यहाँ MailaniJunction पर खड़ी हुई है, ये एन ई आर जोन है, लखनऊ डिवीज़न है यहाँ पर। और यहाँ पर भी जो सीतापुर की दिशा से लखनऊ से छोटी लाइन आती थी ऐशबाग से, उसको बड़ी लाइन में तब्दील कर लिया गया है। और आगे यहाँ से मैलानी से फिर पीलीभीत की दिशा में अभी फ़िलहाल कार्य चल रहा है। तो यहाँ पर जो छोटी लाइन है मैलानी में, ये आपको शायद पता ना हो, जो इसका इतिहास है मैलानी का, ये ब्रिटिश काल के समय यहाँ पर अंग्रेज़ों ने जो लाइन थी वो डाली थी स्पेशली। ये लखीमपुर खीरी ज़िले में आता है और ए, इसका जो स्टेशन का कोड है एम एल एन है मैलानी का। तो यहाँ पर ब्रॉडगेज की शुरुआत हो गई 14 फरवरी 2020 में, और उसके बाद जो छोटी लाइन की ट्रेन्स थी जो यहाँ से बहराइच की दिशा में जाती थी, उनको फिर आगे बंद कर दिया गया, ये कह करके कि नया अलाइनमेंट पलिया से बनाया जाएगा और आप मैलानी से अगर आपको जाना है तो गोमती नगर एक्सप्रेस से फिर गोंडा होकर के आप बहराइच की यात्रा कर सकते हैं। तो फिलहाल वो ये भी इशू था कि दुधवा नेशनल पार्क के अंदर से लाइन जा रही थी, इसलिए उसको बंद कर दिया गया। अब मैलानी से आगे भीरा होते हुए पलिया तक ब्रॉडगेज होना है, भविष्य में उसका अमान परिवर्तन का कार्य होगा।
तो जो छोटी लाइन है धीरे धीरे ये सिमट रही है और मैलानी में जो गोंडा मैलानी का जो सेक्शन था 1911 में ब्रिटिश काल में तैयार हुआ था। बेसिकली यहाँ से अंग्रेज़ जो आसपास जंगल था तो जो लकड़ी के लट्ठे होते थे लॉग्स, उनको ले जाते थे बाहर यूरोप, इंग्लैंड, वहाँ ले जाते थे, बेचते थे। तो उसके लिए छोटी लाइन डाली गई थी ताकि जो गुड्स ट्रेन है, मालगाड़ी बेसिकली वही पहले चला करती थी और धीरे धीरे फिर यात्री गाड़ियाँ शुरू हुई। जबकि उससे पहले मैलानी से जो शारदा का रेलखंड था वो अठारह सौ बानवे में तैयार कर लिया गया था 1892 में। तो ये ब्रिटिश काल से जो छोटी लाइन है चली आ रही है, आज़ादी के बाद जब हमारा देश आज़ाद हो गया 47 के बाद, तो धीरे धीरे करके फिर जो छोटी लाइन थी उनकी ऑपरेशनल कॉस्ट को देखा गया। फिर ये दिक्कत आती थी कि कहीं पर आपको अगर सामान भेजना है मालगाड़ी से तो एक स्थान से दूसरे स्थान जा कर के फिर उसकी अनलोडिंग होती थी, फिर उसको बड़ी लाइन की ट्रेन में चढ़ाया जाता था, तब वो आगे जा पाता था कहीं पोर्ट तक। तो कोशिश ये की गई, भारतीय रेलवे ने फिर ये कोशिश की, जब धीरे धीरे बड़ी लाइन को इन्होंने ProjectUnigauge की ऊपर एक चर्चा करी, एक रिसर्च करी और फिर ये पाया कि भाई एक ही स्टैंडर्ड गेज पूरे देश में कश्मीर से कन्याकुमारी तक किया जाए और गुजरात से आसाम तक, ताकि फिर जो रेलगाड़ियों का आवागमन है पूरे भारतीय रेल के नेटवर्क पर वो बड़ी लाइन पर एक ही गेज पर हो। और कुछ हेरिटेज लाइंस जो प्रिजर्व करी गई, जो हमारा इतिहास है या आप उसको धरोहर कह सकते हैं, उनको कुछ पार्ट्स में यूनेस्को ने भी सर्टिफाई किया। जैसे टॉय TRAINS चलती हैं, चाहे वो हमारी कालका शिमला हो या दार्जिलिंग की हो, तो टॉय TRAINS अलग हैं, जैसे ऊटी की है वो उनको छोड़ करके उनको अलग रखा गया। और बाकी का कोशिश ये की गई जो रेलवे की, ये देखिए छोटी लाइन का कोच अंदर से आप देख सकते हैं, स्पेस बहुत कम होती है और एक ही साइड इसमें बर्थ हुआ करती थी या बैठने का स्थान आप कह सकते हैं, जैसे ब्रॉड गेज में दोनों ही दिशा में होता है। और जो छोटी लाइन की गुड्स ट्रेन है वो भी आप देखिए, क्योंकि भविष्य में ये दिखेगी नहीं और मुझे लगता है कि भविष्य में आने वाले समय में जल्दी ही जो MailaniJunction है ये पूरी तरह से बड़ी लाइन इसको बना लिया जाएगा, इसको तैयार किया जाएगा, जो मेरा अपना मानना है, क्योंकि स्पेस यहाँ पर काफ़ी है। ये देखिए छोटी लाइन के डिब्बे यादों के झरोखे से बिल्कुल आपको ऐसा लग रहा होगा, क्योंकि जब से लॉकडाउन हुआ है, क्योंकि बीच में ये बात आ रही थी, हाई कोर्ट भी लोग गए कि जो आपने MailaniJunction से नानपारा होते हुए बहराइच का रेलखंड है, इस पे रेल जो चल रही है TRAINS वो आपने बंद कर दी कि दुधवा नेशनल पार्क है और जानवरों का मसला है, वाइल्ड एनिमल्स का। तो उस पर जब लोग हाई कोर्ट चले गए तो उन्होंने आदेश दिया नहीं, आप रेलगाड़ियों को बहाल करिए। तो ये हो रहा था कि फिर रेलगाड़ियों का संचालन शुरू होगा लोकल्स की दबाव में और जो लोकल यहाँ के रिप्रेजेंटेटिव हैं पब्लिक के जनप्रतिनिधि। लेकिन फिर लॉकडाउन लग गया 22 मार्च से, जैसा आपको पता है। तो उसके बाद से जब से मीटर गेज की ट्रेन्स बंद हुई हैं, अभी वापस चल नहीं पाई हैं। हालांकि इस रेलखंड पर अभी बड़ी लाइन की ट्रेन भी बंद है। शायद दिसंबर में उम्मीद है गोमती नगर एक्सप्रेस की मैलानी तक आने की। जो भी होगा वो अपडेट हम आपको देंगे। लेकिन जो छोटी लाइन का भविष्य है, यहाँ से अगर ये पलिया तक, जैसा सूत्र बता रहे हैं और जैसा रेलवे का प्लान है कि भीरा होते हुए पलिया तक MailaniJunction से जो ये छोटी लाइन है इसको तब्दील कर लिया जाए, इसको भी ProjectUnigauge में बदला जाएगा गेज कन्वर्जन में, और बड़ी लाइन कर ली जाएगी ब्रॉड गेज पलिया कला तक। और पलिया से फिर नया अलाइनमेंट बहराइच के लिए जैसा चल रहा है, सर्वे हो रहे हैं उसका और बातचीत हो रही है कि शायद नया अलाइनमेंट पूरा वो बनाएगी रेलवे बहराइच के लिए, ताकि वो दुधवा नेशनल पार्क के बाहर बाहर ट्रेन्स को ले जाया जा सके। तो ये छोटी लाइन यहाँ पर आप जो देख रहे हैं MailaniJunction पर अभी, ये हो सकता है भविष्य में वर्ष 2020 में आगे टेंडर्स हो जाएं, क्या पता, और कार्य शुरू हो इस दिशा में धीरे धीरे, जैसे उधर पीलीभीत जंक्शन की दिशा में कार्य चल रहा है और पीलीभीत कल को जब जुड़ जाएगा आने वाले समय में, तो भविष्य में फिर हो सकता है जो ये छोटी लाइन है MailaniJunction पर ब्रिटिश काल की 1911 और उससे पूर्व यहाँ पर जो शारदा वाला खंड था, जैसा मैंने आपको अभी बताया, अट्ठारह सौ बानवे में, 1892 में ये बनकर जो तैयार हुआ था। तो बेसिकली अंग्रेज़ यहाँ पर हंटिंग के लिए आते थे, शिकार करने, और जो आसपास के फॉरेस्ट थे यहाँ से लकड़ी का बहुत बड़ा भंडार था, जैसे कि काठगोदाम वगैरह। तो अंग्रेज़ों ने उस समय ये सोचा होगा कि छोटी लाइन से देखिए अंग्रेज़ों ने उन जगहों को कनेक्ट किया ताकि ज़्यादा लोग वहाँ पर ना जा सकें। जैसे हमारे पर्वतीय क्षेत्र हैं, पहाड़ हैं, तो काठगोदाम को, टनकपुर को, इन्होंने मैलानी साइड, इधर जो फॉरेस्ट एरियाज़ हैं और जो इस प्रकार के एरिया थे जैसे नैनीताल वगैरह अंग्रेज़ जाते थे, तो इन्होंने काठगोदाम वगैरह को उस समय भी टाइम पे जो छोटी लाइन से मीटर गेज से जोड़ा, उसके पीछे जो मुझे लगता है शायद उनकी जो सोच रही हो वो यही हो कि अधिक से अधिक लोग वहाँ ना पहुँचे ताकि प्रदूषण ना हो, क्राउड ना हो, क्योंकि अंग्रेज़ों को भीड़ भाड़ पसंद नहीं थी, लिमिटेड लोग वहाँ पहुँच पाएँ। शायद यही सोचा होगा उन्होंने भविष्य में कि आबादी बढ़ेगी तो यहाँ कम से कम लोग पहुँच पाएँ। और जैसा आप, आप, आप देख रहे हैं आज की तारीख में अगर हम बात करें, काठगोदाम बड़ी लाइन से जुड़ गया है, हावड़ा से ट्रेन आ रही हैं, दिल्ली से, जैसलमेर से आ रही हैं, टनकपुर बड़ी लाइन से जुड़ रहा है। तो जो पहाड़ों पर आबादी है, आवागमन है, नैनीताल हो, मसूरी हो, सब जगह आप पूरे पहाड़ों में देखिए भयानक ट्रैफिक जाम्स हैं, over crowded, pollution, noise pollution, प्रदूषण हर तरह का वहाँ इतना पहुँच गया है कि यदि आप कुछ पल सुकून के बिताना चाहते हैं या आप जाना चाह रहे हैं तो वो आपको नहीं मिलते हैं। तो शायद यही वजह रही होगी कि बहुत सा एरिया उस समय छोटी लाइन से अंग्रेज़ों ने जोड़ा और छोटी लाइन को उस समय डाला ताकि हर जगह से उसकी कनेक्टिविटी ना हो। ये हो सकता है उनकी एक सोच रही हो, एक उद्देश्य रहा हो उस टाइम पर। लेकिन अब जब से ProjectUnigauge 1992 से गवर्नमेंट ने, इंडियन रेलवे ने शुरू किया, भारतीय रेलवे ने, तो पूरे ही देश में जितने भी जोन्स हमारी हैं, राजस्थान के अंदर आपको याद होगा बहुत सारी छोटी लाइन थी, उसको बदल करके अब बड़ी लाइन कर दिया गया। फिर जब बड़ी लाइन हो गई तो इलेक्ट्रीफाइड रूट कर दिया गया ताकि जो डीजल का खर्चा है, जो मेंटेनेंस है, वो बचे। तो ये सारी जो चीज़ें हो रही हैं, इसको मद्देनज़र, इसको देखते हुए अगर हम ये बात कहें कि भविष्य में जो MailaniJunction है, यहाँ पर भी हो सकता है छोटी लाइन पूरी तरह से समाप्त हो जाए, क्योंकि बीच में ये बात आ रही थी कि शायद दुधवा के लिए एक हेरिटेज ट्रेन ये सोच रहे थे कि हम टूरिस्ट के लिए एक रेल कार तैयार भी हुई थी इज्जत नगर में, रेल कोच जहाँ पर उनकी कैरेज एंड वैगन वर्कशॉप है वहाँ पर वो खड़ी भी हुई थी, फिर यहाँ भी आई थी वो दुधवा के लिए। उसका विशेष कर यही था कि शायद उसमें टूरिस्ट को दुधवा नेशनल पार्क घुमाया जाएगा, छोटी लाइन पर एक हेरिटेज ट्रेन टाइप की वो चल जाएगी टूरिस्ट कार, रेल कार। लेकिन वो इशू भी सब जो है, वो भी जो प्रयास था रेलवे का, आ, कुछ उतरा नहीं ज़मीन पर, ऑन ग्राउंड खटाई में पड़ गया। तो ये जो छोटी लाइन का यहाँ पर है, अब इसको अगर एक हेरिटेज लाइन के रूप में इसको रेलवे संजोना है उसको, तब तो मैलानी से एक लाइन जो हमारी ये जा रही है दुधवा होते हुए नानपारा तक, नानपारा जंक्शन तक, जहाँ से फिर नेपालगंज की लाइन जो है उसका भी बड़ी लाइन में तब्दील होने के बहराइच से जब कार्य शुरू होगा तो आपको जैसे पता है गोंडा बहराइच भी बड़ी लाइन हो गई, तो फिर बहराइच से आगे नानपारा नेपालगंज उसको भी बड़ी लाइन धीरे धीरे ब्रॉडगेज में कन्वर्ट करना है। तो धीरे धीरे ये जो वाई डी एम फोर लोकोमोटिव्स हैं जो आप देख रहे हैं छोटी लाइन पे, पहले तो स्टीम के ही इंजन होते थे, तो इनका जो भविष्य है वाई डी एम फोर का वो भी अब कुछ नहीं है। और ये भी जगह जगह आपको एक जिसको कहना चाहिए धरोहर के रूप में प्लेटफॉर्म के ऊपर सजे हुए दिखाई देंगे, जैसे स्टीम लोकोमोटिव्स हर बड़े जंक्शन या बड़े स्टेशन के बाहर रेलवे एक सजा के रख देती है ताकि एक अतीत हमारा कैसा था धरोहर उसको आप देख सकें। तो ये जो छोटी लाइन का सेक्शन है मीटर गेज का, ये देखिए वाई डी एम फोर लोकोमोटिव आ गया। यहाँ पर अभी मैलानी में सब बंद खड़े हुए हैं लॉकडाउन के कारण। तो हो सकता है भविष्य में यहाँ से लेकर के जो ये पलिया वाला रूट है मैलानी से, ये भी बड़ी लाइन में हो जाए पलिया तक, और फिर उसके बाद वहाँ से आगे देखना होगा कि क्या पूरा सेक्शन ये बड़ी लाइन दुधवा के अंदर से करेंगे या फिर बाहर से ही अलाइनमेंट जाएगा, और क्या दुधवा नेशनल पार्क के अंदर भविष्य में कोई इस प्रकार का इनका योजना इनकी रहती है रेलवे की कि इसको हेरिटेज रूप के रूप में ट्रेन में ये चाहे दो तीन डिब्बे हों छोटी लाइन के, एक छोटे से सेक्शन में हम एक वाई डी एम या दो वाई डी एम फोर लोकोमोटिव के साथ धीमी गति से टूरिस्ट के लिए इसको कन्वर्ट भी कर सकते हैं। कुछ आप विंडोज़ लगा के विस्टाडोम जैसे कोचेज़ आ रहे हैं तो छोटी लाइन पे दो तीन विस्टाडोम कोचेज़ आप बना लें तो उससे फिर पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा, नज़दीक से वाइल्ड लाइफ को देख सकते हैं, रेल को आप रोक सकते हैं, अगर कोच बंद हैं तो हमला भी नहीं कर सकते कोई जंगली जानवर। तो एक इस प्रकार से चीज़ भविष्य में हो सकती है, ये मेरा अपना एक सुझाव है।
और छोटी लाइन का जो अस्तित्व है वो तो जैसा आप देख ही रहे हैं धीरे धीरे कि सब ख़त्म होता जा रहा है, छोटी लाइन इतिहास हो जाएगी मीटर गेज। और भविष्य में सिर्फ हम इसकी जो झलकियाँ हैं, ये जो कुछ वीडियोस हम लोग संजो के रख रहे हैं या फ़ोटोग्राफ्स जो हम लोग रख रहे हैं, उसके अंदर ही फिर आपको ये छोटी लाइन देखने को मिलेगी भविष्य में। तो MailaniJunction से ओवरऑल एक व्यू के साथ जो छोटी लाइन पर एक हम चर्चा, एक बात करना चाह रहे थे, वो इस वीडियो के माध्यम से आपसे हमने करी और उम्मीद है आपको ये बातें जो भी हमने करी अभी पसंद आई होंगी, क्योंकि प्रोजेक्ट से थोड़ा हट के ये वीडियो था एक अलग प्रकार का। तो कोशिश की मैंने, अब कितना पसंद आएगा ये आप लाइक करके वीडियो को बताएंगे हमें। तो वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आप हमसे ऐसे ही जुड़े रहेंगे और आपका प्यार और आपकी सपोर्ट हमेशा से मुझे मिलती रहेगी। और चैनल को जैसा अभी तक आप देते आए हैं, तो हमसे जुड़े रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है, और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि जो नोटिफिकेशन है उसमें ऑल का आप ज़रूर बटन दबा दीजिए, क्योंकि बहुत से सब्सक्राइबर्स कहते हैं कि नोटिफिकेशन उनको नहीं मिल पा रहे हैं यूट्यूब के। तो आप ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दीजिए नोटिफिकेशन में जब बेल आइकन दबाएं, ताकि जो भी भविष्य में वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच जाए। इधर से भी आप एक झलक देख लीजिए, जो वाई डी एम फोर लोकोमोटिव्स यहाँ पर सारे खड़े हुए हैं, छोटी लाइन आपको यहाँ दिख रही होगी। अब उम्मीद यही है कि जल्दी यहाँ पर पूरा ये जो सेक्शन है, ये जो मेरा अपना मानना है शायद ब्रॉडगेज हो जाएगा और छोटी लाइन का अस्तित्व MailaniJunction पर ख़त्म हो जाएगा, जो मुझे लगता है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। एक बार फिर से वीडियो देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.